हे गाइस, स्वागत है आपका आज के मैच में। तो IPL 2022 का पहला मैच होने जा रहा है Chennai Super Kings versus Kolkata knight riders के बीच में। तो पहला मैच है तो दर्शकों में काफ़ी एक्साइटमेंट अपन को देखने को मिलेगी और थोड़ा सा मैं भी एक्साइटेड हूं क्योंकि Ms dhoni आईपीएल में ही अपन को देखने को मिलते हैं, जो कि एक साल के बाद आता है। तो यहाँ पर टॉस का समय है, Ms dhoni ने सिक्का उछाला है, देखते हैं उनके पक्ष में गिरेगा या उसके विपरीत। तो यहाँ पर Ms dhoni ने टॉस जीता है और पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया है। तो ज़्यादातर यही देखा गया है कि जब Ms dhoni टॉस जीतते हैं तो बॉलिंग ही लेते हैं। तो यहाँ पर चेन्नई की टोली उतर चुकी है फील्डिंग के लिए और अब आते हुए नीतीश राणा और subhman gill, तो इन दोनों का ही जो पिछला आईपीएल है वो काफ़ी ख़राब रहा था और कोलकाता का जो टॉप ऑर्डर है वो काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस दे रहा था, लेकिन फिर भी इन्होंने इन दोनों प्लेयर्स को हटाया नहीं। तो शार्दुल ठाकुर की बॉल है नीतीश राणा को, लेकिन यहां पर नीतीश राणा ने इस बॉल को उठाकर खेल दिया है पॉइंट के ऊपर से और यहां पर दूसरी बॉल पर चार रन लेते हुए शार्दुल ठाकुर के ओवर की है लास्ट बॉल, लेकिन यहां पर लेफ्ट किया इस बॉल को और छह रन आए ओवर से। तो दूसरा ओवर लेकर आए हैं दीपक चाहर, यहाँ पर गिल है स्ट्राइक पर, लेकिन यहाँ पर पुल कर दिया है subhman gill ने और यहाँ पर नीतीश राणा ने भी अपनी दूसरी बॉल पर चौका लिया था और सेम subhman gill यहाँ पर करते हुए। तीसरी बॉल दीपक चाहर की subhman gill को, लेकिन यहाँ पर नीतीश राणा ने ये काम नहीं किया था, तो काफी जल्दी यहाँ पर अपन को छक्का देखने को मिलता हुआ। दीपक चाहर की ओर की है लास्ट बॉल, लेकिन ये डॉट होगी। तो 16 रन आ चुके हैं 12 बॉलों में। शुरुआत काफी अच्छी रही यहाँ पर कोलकाता की। शार्दुल ठाकुर अपना दूसरा ओवर लेकर आए हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन स्क्वायर कट नीतीश राणा के द्वारा और दो फील्डर के बीच में से एक शानदार गैप। नीतीश राणा एक बार फिर स्ट्राइक पर, लेकिन यहाँ पर खेला और ये कैच हुआ है। काफी बेहतरीन कैच अपन को देखने को मिला। मेरी एक्सपेक्टेशन नहीं थी ये कि ये कैच होगा, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि कुछ ऐसा ही अपन को देखने को मिलता है, लेकिन बाद में दिखाया जाता है कि वो डॉट बॉल हुई है। लेकिन यहाँ पर ये मसला नहीं है, मसला ये है कि नीतीश राणा आउट हो चुके हैं, मात्र 10 रन बनाए, 11 बॉलों का सामना किया और एक अर्ली ब्रेक थ्रू यहाँ पर चेन्नई को मिलता हुआ। शार्दुल ठाकुर के ओवर की है लास्ट बॉल, राहुल त्रिपाठी आए हैं, लेकिन यहाँ पर आते ही पुल किया है और आते ही अपनी पहली बॉल पर 4 रन निकाले हैं। तो शार्दुल ठाकुर के इस ओवर से आए 8 रन और एक विकेट भी मिला, काफी अच्छा ओवर था ये। तो पावर प्ले की समाप्ति हो चुकी है। यहाँ पर मोइन अली आ चुके हैं, गिल है स्ट्राइक पर, लेकिन यहाँ पर किया है स्टेप आउट और 4 रन मिलेंगे। तो गिल काफी सेट हो चुके हैं और काफी रन भी बना रहे हैं, जो कि कोलकाता के लिए काफी अच्छी बात रहने वाली है।
तो चेन्नई के दूसरे स्पिनर रविंद्र जडेजा यहाँ पर स्टेप आउट किया, रूम बनाया और खेल दिया है चार रन के लिए। फील्डर दौड़कर आए लेकिन पकड़ नहीं पाए इस बॉल को। तो जडेजा की अगली बॉल आती हुई subhman gill को, लेकिन यहाँ पर स्वीप किया है और काफी शानदार स्वीप हुआ है ये। राहुल त्रिपाठी हैं स्ट्राइक पर, जडेजा का काफी लंबा ओवर हो चुका है, लेकिन यहाँ पर आगे बढ़े थे राहुल त्रिपाठी। Ms dhoni की खराब स्टंपिंग जो कि कभी नहीं देखने को मिलती है, आज अपन को देखने को मिली और इसके चलते राहुल त्रिपाठी का विकेट बचा। मोइन अली आए हैं अपना दूसरा ओवर लेकर, पहले ओवर में नौ रन दिए थे। त्रिपाठी एक बार फिर स्ट्राइक पर, लेकिन यहाँ पर खेला है, फील्डर नीचे होंगे और मोइन अली आते ही अपने दूसरे ओवर में सफलता निकालते हुए। मोइन अली की अगली बॉल है इयोन मॉर्गन जो अपनी पहली बॉल खेल रहे हैं। यहां पर खेला, अपील हुई है, देखते हैं एज लगा है या नहीं। काफी शानदार बॉल थी ये, काफी स्पिन हुई, बाहर की तरफ निकली, लेकिन अपन ये रिव्यू लेने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर एज लगा है या नहीं, लेकिन यहाँ पर साफ दिखता हुआ कि एज लगा है और इयोन मॉर्गन जो कि अपनी पहली ही बॉल खेल रहे थे आउट होंगे और एक काफी शानदार गोल्डन डक अपन को देखने को मिलेगा। Ms dhoni का एक बहुत ही बढ़िया कैच, लेकिन उससे बढ़िया बॉल थी मोइन अली की। नए बल्लेबाज हैं Sunil Narine जो कि काफी विस्फोटक खेलते हैं, तो इनकी भी पहली बॉल है, बॉलर वही है मोइन अली, लेकिन यहां पर हवा में खेल दिया है, फील्डर नीचे होंगे और इस कैच को पकड़ने में कोई भी दिक्कत नहीं हुई, अपनी जगह पर खड़े रहे, फील्डर को हिलने तक की जरूरत नहीं पड़ी और सीधा बॉल Suresh Raina के हाथों में। तो एक और बड़ा गोल्डन डक अपन को देखने को मिला है। लेकिन अब अपन को बच के रहना पड़ेगा क्योंकि Andre Russell आ चुके हैं, जो कि अगर एक बार चल गए तो जरूरत नहीं है कोलकाता के बाकी बैट्समैनों को चलने की। तो सेट हो चुके हैं subhman gill, इकतीस रन बना चुके हैं। एंगिडी आए हैं अपना पहला ओवर लेकर, लेकिन यहां पर स्टेप आउट किया subhman gill ने और एक बहुत ही बड़ा छक्का अपन को देखने को मिलता हुआ। एंगिडी की अगली बॉल है गिल को, यहां पर एक बार फिर खेला है, एक बार फिर परफेक्ट टाइमिंग, बैट के बीचों बीच लगी बॉल और एक और बार अपन को बॉल दर्शकों में जाती दिखेगी। लेकिन यहां पर तीन छक्के बैक टू बैक देखने को मिलते हुए। एंगिडी की खराब बॉलिंग, लेकिन उससे अच्छी subhman gill की बैटिंग रही है और पहले ही मैच में अपन को इतना सारा एक्शन देखने को मिलेगा ये किसी ने नहीं सोचा होगा। एंगिडी काफी पिट चुके हैं अगली बॉल डालते हुए, लेकिन यहां पर पुल कर दिया है और इसी शॉट के साथ subhman gill की 50 पूरी होगी। काफी शानदार बैटिंग अपन को इनके द्वारा देखने को मिली। मात्र 20 बॉलों में 53 रन बनाए हैं, जिसमें पांच छक्के और चार चौके शामिल हैं।
एंगिडी अपनी पांच बॉलों में 25 रन दे चुके हैं। लास्ट बॉल है इनके ओवर की, लेकिन यहां पर अलविदा कहेंगे इस ओवर को इस चौके के साथ। तो जडेजा का पहला ओवर पिटने के बाद भी कैप्टन का भरोसा है इन पे, दूसरा ओवर दिया गया है, लेकिन आप भूल गए सामने कौन है, Andre Russell, खड़े खड़े छक्का मारा है। अगली बॉल जडेजा की Andre Russell को, लेकिन यहां पर एक बार फिर वही असर देखने को मिलेगा बॉल का, एक बार फिर बॉल क्राउड के बीच में। तो अब स्ट्राइक चेंज हुई है, subhman gill गए हैं 59 पर पहुंच चुके हैं जडेजा की बॉल, लेकिन यहां पर एक शानदार स्टंपिंग देखने को मिली है। Ms dhoni जिन्होंने अपनी पहली स्टंपिंग मिस कर दी थी, दूसरी स्टंपिंग में ऐसा मौका नहीं देखने को मिलेगा। और फाइनली यहां पर दिखाते हुए Ms dhoni की वो क्या हैं, वो क्या कर सकते हैं। लेकिन गिल की तारीफ करनी होगी, काफी शानदार खेले, 23 बॉलों में 59 रन की एक बहुत ही शानदार इनिंग खेलकर आउट होते हुए। लेकिन यहाँ पर एक अच्छा कैमरा एंगल तो दे देते भाई। तो चलिए जडेजा की आखिरी बॉल है, एक एक्सपीरियंस बल्लेबाज दिनेश कार्तिक हैं स्ट्राइक पर, लेकिन यहाँ पर क्या ही शानदार शॉट खेल रहे हैं भाई कोलकाता के बैट्समैन, एक और बड़ा शॉट इनके द्वारा। तो दीपक चाहर जिन्होंने अपने पहले ओवर में 10 रन दिए थे, यहां पर नौवां ओवर डालने आए हैं, लेकिन रसल के सामने इनकी नहीं चलेगी, किसी की नहीं चलेगी। अगली बॉल है, यहां पर बाउंसर का ट्राई कर रहे हैं, लेकिन यहां पर इनके बैट से जो पावर लगने वाली है वो पावर बॉल को सिर्फ ग्राउंड के बाहर ही भेजेगी। तो पहले बाउंसर का इशारा मिलता हुआ यहाँ पर दीपक चाहर को। रसल हैं एक बार फिर स्ट्राइक पर, लेकिन यहाँ पर इनके द्वारा छक्के लगने बंद नहीं होंगे और जो बैक टू बैक छक्के लगते हैं ना उससे काफी बुरा लगता है। और सिर्फ एक बैट्समैन नहीं, हर बैट्समैन ने ये काम किया है। subhman gill हो गए, Andre Russell हो गए और अब लीजिए दिनेश कार्तिक की बारी। तो दीपक चाहर की ओर की है लास्ट बॉल, कार्तिक एक बार फिर स्ट्राइक पर, यहां पर स्टेप आउट किया, लेकिन अब की बार फाइनली यहां पर विकेट मिलेगा। तो काफी मार खाने के बाद दीपक चाहर ने एक सफलता निकाली। तो लास्ट ओवर दिया गया है सेम करन को और लास्ट ओवर में बैटिंग की जिम्मेदारी संभाली है यहाँ पर Andre Russell ने, और जब जिम्मेदारी संभाली है तो कुछ ऐसे शॉट देखने को मिलेंगे। सैम करन यॉर्कर के लिए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर यॉर्कर का भी कोई असर नहीं मिलेगा। एक बार फिर दर्शकों में लैंड होगी ये बॉल। तो 40 रन बना चुके हैं यहाँ पर रसल। इस मैच के इनिंग की है लास्ट बॉल, लेकिन क्या ही बोला जाए, यहाँ पर सैम करन के ओर से आए हैं 18 रन, जो कि काफी खराब है। और इस छक्के के साथ यहाँ पर पहली इनिंग समाप्त होगी। तो जो टारगेट है चेन्नई को काफी बड़ा मिला है, 60 बॉलों में अपन को बनाने होंगे 142 रन, जो कि काफी बड़ा टारगेट होता है। 14 से भी ज्यादा की रन रेट अपन को चाहिए होगी। तो पहली इनिंग के स्कोर कार्ड की बात की जाए तो subhman gill और Andre Russell दोनों ने ही काफी बेहतर खेला, लेकिन बॉलिंग में मोइन अली की शानदार बॉलिंग अपन को देखने को मिली।
तो सेकेंड इनिंग की शुरुआत हो चुकी है। यहाँ पर कॉन्फिडेंट कोलकाता उतरेगी मैदान पर। तो इस टारगेट को चेज करने के लिए काफी जद्दोजहद लगने वाली है चेन्नई के द्वारा। तो ऋतुराज गायकवाड़ और फैफ डु प्लेसिस आए हैं ओपनिंग करने और इनका जो आईपीएल का पिछला सीजन था काफी शानदार रहा था। होपफुली वो फॉर्म इस मैच में मन को देखने को मिले। पहली बॉल सऊदी की गायकवाड़ को, लेकिन यहाँ पर पहली बॉल को मिस करते हुए समझ ही नहीं आई। सऊदी की अगली बॉल, लेकिन पहली बॉल समझ में नहीं आई थी, दूसरी बॉल को पढ़ा भी और छक्के के लिए भेजा। तो दूसरा ओवर मिला है Andre Russell को। यहाँ पर बैटिंग काफी शानदार की थी, लेकिन बॉलिंग में भी यहाँ पर शानदार कार्य देखने को मिलेगा। ऋतुराज गायकवाड़ को पवेलियन भेजेंगे। एक बहुत ही बड़ा झटका बहुत ही जल्दी लगता हुआ चेन्नई को, और जब एक बड़ा टारगेट चेज करना हो तो अर्ली ब्रेक थ्रू आपको रन बनाने से रोकते हैं। तो चलिए नए बल्लेबाज हैं मोइन अली। यहाँ पर टीम सऊदी की पहली बॉल को ही पिक करते हुए पुल किया और एक शानदार तरीके से बॉल को भेजा चार रन के लिए। सऊदी की अगली बॉल मोइन अली एक बार फिर स्ट्राइक पर, यहाँ पर स्टेप आउट करेंगे और एक और चौका। तो अभी कुछ ऐसा ही कार्य करना होगा इस मुकाबले को जीतने के लिए, बड़े-बड़े शॉट खेलने होंगे। तो यहाँ पर शॉट खेला तो है, लेकिन सीधा जाएगा फील्डर के हाथ में और दूसरा बड़ा झटका। जो बैट्समैन रन बना सकते हैं, जो जिनके पास पावर हिटिंग है, वो आउट हो चुके हैं। चिंता मत कीजिए, अभी सारे आउट नहीं हुए हैं, अभी तो तर्कस से मात्र दो ही तीर चले हैं। सऊदी के ओवर की है लास्ट बॉल, फैफ डु प्लेसिस है स्ट्राइक पर, लेकिन यहाँ पर पुल का एक बहुत ही सुंदर नजारा देखने को मिलेगा फैफ डु प्लेसिस के द्वारा और इस ओवर को खत्म करेंगे इस छक्के के साथ। तो रसल आए हैं अपना दूसरा ओवर लेकर। पहला ओवर काफी शानदार डाला था, लेकिन Suresh Raina ने इनका स्वागत किया है इस चौके के साथ। लेकिन ये शॉट रिस्की भी था क्योंकि फील्डर के जस्ट ऊपर से गई थी ये बॉल। अगली बॉल, ये बॉल भी गई है फील्डर के ऊपर से, लेकिन ये शॉट रिस्की नहीं है, इसको तो रोक पाना भी काफी मुश्किल होगा। तो रैना आते ही बड़े-बड़े शॉट खेलने स्टार्ट कर दिए हैं, जो कि बिल्कुल सही कार्य है। एक और शॉट इनके द्वारा देखने को मिलेगा। तो काफी चौकों की बरसात कर चुके हैं यहाँ पर Suresh Raina. प्रसिद्ध कृष्णा आए हैं पांचवें ओवर के लिए। यहाँ पर फाइव डु प्लेसिस हैं स्ट्राइक पर और टॉप एज दिखेगा, क्या ये बड़ा विकेट मिलेगा? तो जी हाँ, यहाँ पर तीसरा बड़ा झटका, फैफ डु प्लेसिस आउट होकर जाएंगे। तो बाउंसर को अच्छी तरीके से पढ़ नहीं पाए, टॉप एज लगाया बैट का और काफी देर तक बॉल हवा में रही थी। और इस समय आप बिल्कुल भी उम्मीद नहीं कर सकते कि ये कैच छूटेगा या फिर फील्डर नीचे नहीं होगा।
तो छठे ओवर के लिए आए हैं शिवम मावी। यहाँ पर ambati raydu अपनी पहली बॉल का करेंगे सामना। यहाँ पर कट किया और इस एक रन से अपना खाता खोलेंगे। तो शिवम मावी का ये ओवर काफी शानदार रहा है, चार बॉलों में मात्र चार ही रन दिए हैं, लेकिन यहाँ पर रैना कुछ अलग ही फॉर्म में है। एक और पुल इनके बल्ले से और एक और चौका। तो इसी के साथ छह ओवर पूरे हो चुके हैं। चेन्नई अपने तीन विकेट खो चुकी है, जो कि काफी बड़े झटके हैं। तो इन छह ओवरों में बेहतर पर पहुंच चुकी है चेन्नई। अभी भी मंजिल काफी दूर लग रही है, क्योंकि 24 बॉलों में चाहिए 70 रन। तो Sunil Narine को बुलाया गया है, जिनकी स्पिन का कोई जवाब नहीं है। बॉलिंग में शायद कुछ करेंगे, लेकिन नहीं, यहाँ पर रायडू के बल्ले से देखने को मिलेगा एक शॉट और बॉल काफी करीब थी फील्डर के। अगली बॉल आते हुए नारिने की ambati raydu को, लेकिन यहाँ पर शॉट तो वही खेला है, लेकिन इसमें पावर थी और फील्डर के तो बिल्कुल भी पास नहीं थी ये बॉल। तो अब दो एक्सपीरियंस बल्लेबाज हैं ambati raydu, Suresh Raina. तो देखते हैं क्या दोनों बैट्समैन यहाँ पर चेन्नई को जीत दिला पाएंगे, क्या अपन कह पाएंगे old is gold. Ambati Rayudu का एक और शॉट, तो यहाँ पर जो फील्डर के पास डाइव का ऑप्शन नहीं है, वरना काफी कैच आसानी से पकड़े जाते। और ambati raydu और Suresh Raina की बैटिंग के प्रदर्शन से यहाँ पर चेन्नई के खेमे में थोड़ी मुस्कुराहट दिखाई दे रही है। लेकिन यहाँ पर रायडू करेंगे स्टेप आउट, एकदम सीधा शॉट जाएगा वन बाउंस फोर रन के लिए। तो सात ओवर हो चुके हैं, यहाँ पर साढ़े चौदह से भी ऊपर का रन रेट चाहिए चेन्नई को ये मुकाबला जीतने के लिए। लेकिन अभी चेन्नई के दो बैट्समैन सेट हैं और जो कि रन भी बना रहे हैं। अगर इसी तरीके से लगे रहे तो इस मुकाबले को चेन्नई जीत सकता है। तो नीतीश राणा वर्सेस Suresh Raina के बीच में चलने वाली है ये वॉर। तो यहाँ पर भूल जाइए कि नीतीश राणा इस वॉर को जीतने वाले हैं, क्योंकि नीतीश राणा का प्रोफेशन नहीं है बॉलिंग, लेकिन Suresh Raina का बैटिंग प्रोफेशन है। तो यहाँ पर काफी पिटाई होगी। यहाँ पर जिस शॉट की मैं तलाश कर रहा था वो देखने को मिलेगा, एक बहुत ही प्यारा सिक्सर, और इसी सिक्सर के साथ यहाँ पर 20 बॉलों में 52 रन की पार्टनरशिप होगी और ये पार्टनरशिप चेन्नई के लिए काफी अहम रहने वाली है। तो पहले ओवर की ठुकाई के बाद भी यहाँ पर Sunil Narine को दूसरा ओवर दिया गया है। अब 12 बॉलों में चाहिए 23 रन, काफी रिस्की रन लिया था यहाँ पर, लेकिन पहुंच चुके हैं। और Suresh Raina पहुंच चुके हैं 40 पर, काफी अच्छी बैटिंग के चलते। और लगता है आज Suresh Raina के बैट से सिर्फ चौके ही निकलने वाले हैं। तो एक असंभव सा लगने वाला टारगेट यहाँ पर दोनों बैट्समैनों ने बिल्कुल खत्म सा ही कर दिया है। अब मात्र छह बॉलों में चाहिए छह रन और लास्ट ओवर दिया गया है वरुण चक्रवर्ती को। तो देखते हैं स्पिन यहाँ पर अपना कमाल दिखा पाएगी या नहीं, लेकिन यहाँ पर तो वरुण चक्रवर्ती ने आते ही वाइड डाल दी है। तो लगातार दो वाइड के बाद अब मात्र छह बॉलों में चार रन चाहिए और Suresh Raina 48 पर पहुंच चुके हैं। तो अपन ट्राई करेंगे Suresh Raina की 50 करवाने का, तो इसीलिए ये एक रन ले रहे हैं।
तो चलिए अब Suresh Raina को भेजा गया है स्ट्राइक पर, तो देखते हैं क्या इस बॉल पर वो अपनी 50 पूरी कर पाएंगे। लेकिन इस बॉल को खेलने से पूरी तरीके से चूके, एक गलत शॉट का सिलेक्शन किया। चलिए शायद इस बॉल पर कर देंगे अपनी 50 पूरी, लेकिन यहाँ पर ये बॉल मिस होती हुई, तो क्या अपन Suresh Raina की 50 करवाते करवाते मैच हार सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर खेला है और यार 2 रन लेने चाहिए थे, दूसरे रन के लिए दौड़े ही नहीं, शायद पहुंच जाते और यहाँ पर 50 भी हो जाती। लेकिन अब अपन और रिस्क नहीं लेंगे। यहाँ पर इस चौके के साथ चेन्नई को सफलता मिलती हुई, तो एक बहुत ही बड़े टारगेट को चेज किया चेन्नई ने। मात्र 3 विकेट खोए जो कि काफी जल्दी गिर चुके थे, लेकिन उसके बाद Suresh Raina और ambati raydu की शानदार बैटिंग के चलते चेन्नई इस मुकाबले को अपने नाम करने में सफल रहा। लेकिन एक दुख है कि अपन Suresh Raina की 50 नहीं करवा पाए, लेकिन फिर भी 50 की जरूरत नहीं होती कुछ लेजेंड्स को। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपना एक लाइक वीडियो को अवश्य देना। ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को करो सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट मैच में, अगर सब्सक्राइब किया है तो।